तीन प्रकार के दर्शन के बारे में बात करने पर हूं। तीन प्रकार का दर्शन, जी हाँ। सबसे पहला तो हमें जानने की जरूरत है कि परमेश्वर का दर्शन क्या है। काफी बार कलीसियाओं में अपना अपना दर्शन होता है, लेकिन परमेश्वर का दर्शन नहीं होने की वजह से काफ़ी सारे रुकावट और परेशानियों का हम सामना करते हैं, काफ़ी सारे दिक्कतियों का सामना करते हैं, काफ़ी सारी उलझनों का सामना करते हैं। तो आज सबसे पहली बातें करते हैं परमेश्वर के दर्शन के बारे में, या फिर मैं ये कहना चाहूँगा परमेश्वर के अधूरे दर्शन के बारे में, यानी जो दर्शन परमेश्वर का अधूरा रह गया है उस दर्शन के प्रति हमें काम करना। और दर्शन क्या है आप पढ़ सकते हैं मत्ती की किताब अध्याय 28 वचन 18 से लिखा गया है। यीशु मसीह कहते हैं कि स्वर्ग और पृथ्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है, इसीलिए तुम जाओ सभी जाति के लोगों को चेले बना, उन्हें पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो, और जो बातें मैंने तुम्हें दी है या जो आज्ञा मैंने तुम्हें दी है वो लोगों को मानना सिखाओ। और यह जो परमेश्वर की आज्ञा थी 2000 साल पहले प्रभु यीशु मसीह की जो आज्ञा थी, इसी आज्ञा को हमें पूरा करना है। फिर बात आता है, यानी यही प्रभु का दर्शन है, यही परमेश्वर का दर्शन है।